नमस्कार, सुप्रभात, स्वागत है आप सभी का। मैं हूं आपके साथ अमृता चौरसिया। आप देख रहे हैं सुबह नौ बजे बुलेटिन में आज बात होगी देश में कोरोना मरीजों के स्वस्थ होने की जो दर है उसमें लगातार इजाफा हो रहा है और अब ये दर 50 प्रतिशत से ज़्यादा हो चुकी है। वर्तमान में जो रिकवरी रेट है वो 50 से 60 प्रतिशत तक जा चुका है। इसके साथ ही हम बात करेंगे कि संक्रमित व्यक्तियों में नोवल कोरोना वायरस का पता लगाने के लिए आईसीएमआर की जो टेस्टिंग क्षमता है उसको लगातार बढ़ाया जा रहा है और इसके लिए प्रक्रिया तेज कर दी गई है। इसके साथ ही आज केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह राष्ट्रीय राजधानी में कोविड 19 की स्थिति की समीक्षा के लिए दिल्ली के सभी राजनीतिक दलों के साथ एक अहम बैठक करेंगे। इस पर रहेगी हमारी नज़र। इसके अलावा तमाम अहम खबरों पर डालेंगे नज़र। आइए शुरुआत करते हैं बुलेटिन की। देश में कोरोना मरीजों के स्वस्थ होने की दर में लगातार इजाफा हो रहा है और अब ये 50 प्रतिशत से ज़्यादा हो गई है। वर्तमान में मरीजों की ठीक होने की रिकवरी की दर 50 से 60 प्रतिशत है और अब तक देश में कोविड 19 के संक्रमण से एक लाख बासठ हजार तीन सौ अठहत्तर मरीज स्वस्थ हो चुके हैं और कुल एक लाख उनचास हजार तीन सौ अड़तालीस कोरोना मरीज चिकित्सकीय निगरानी में हैं। स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा कि उचित समय में संक्रमण की पहचान और बेहतर चिकित्सा प्रबंधन से स्वस्थ होने की दर बढ़ी है। दूसरी तरफ संक्रमित व्यक्तियों में नोवल कोरोना वायरस का पता लगाने के लिए आईसीएमआर की टेस्टिंग क्षमता भी लगातार बढ़ाई जा रही है। आईसीएमआर ने कोरोना संक्रमित व्यक्तियों की जांच के लिए परीक्षण प्रक्रिया तेज कर दी है। सरकारी लैब की संख्या बढ़ाकर 646 और निजी प्रयोगशालाओं की संख्या बढ़ाकर दो सौ सैंतालीस कर दी गई है। शनिवार सुबह 9 बजे से रविवार सुबह 9 बजे के बीच एक लाख इक्यावन हजार चार सौ बत्तीस नमूनों की जांच की गई और इसके साथ ही रविवार तक जांचे गए सैंपल की कुल संख्या छप्पन लाख अट्ठावन हजार छह सौ चौदह के आंकड़े को छू गई। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने राष्ट्रीय राजधानी में कोविड 19 की स्थिति की समीक्षा के लिए दिल्ली के सभी राजनीतिक दलों की आज एक अहम बैठक बुलाई है। इस बैठक के लिए बीजेपी, कांग्रेस, आम आदमी पार्टी और बीएसपी को आमंत्रित किया गया है। गृह मंत्रालय के एक अधिकारी ने बताया है कि अमित शाह राजनीतिक दलों के साथ कोविड 19 से निपटने के उपायों पर चर्चा करेंगे। और इस बीच दिल्ली में रविवार को 2224 नए मामले सामने आने के साथ ही कोविड 19 के मामलों की संख्या लगभग इकतालीस हजार एक सौ बयासी हो गई और अब इस महामारी से दिल्ली में एक हज़ार तीन सौ सैंतीस लोगों की अब तक मौत हो चुकी है। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने कहा कि दिल्ली को सुरक्षित रखने और कोरोना संक्रमण को रोकने के लिए केंद्र सरकार पूरी तरह से प्रतिबद्ध है। राजधानी दिल्ली में कोविड 19 की समीक्षा के लिए कल दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल और वरिष्ठ अधिकारियों के साथ बैठक में केंद्रीय गृह मंत्री ने दिल्ली की जनता की सुरक्षा और कोरोना संक्रमण को रोकने के लिए कई महत्वपूर्ण निर्णय लिए। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने कहा कि दिल्ली में कोरोना से संक्रमित मरीजों के लिए बेड की कमी को देखते हुए केंद्र सरकार ने तुरंत 500 रेलवे कोच दिल्ली को देने का निर्णय लिया है, जिससे राजधानी में 8000 बेड बढ़ जाएंगे। ये कोच कोरोना संक्रमण से लड़ने के लिए सभी आवश्यक सुविधाओं से लैस होंगे। उन्होंने कहा कि दिल्ली के कंटेनमेंट जोन में मरीज के संपर्क में आए लोगों की पहचान अच्छे से हो पाए, इसके लिए घर-घर जाकर हर एक व्यक्ति का व्यापक स्वास्थ्य सर्वे किया जाएगा। गृहमंत्री ने कहा कि दिल्ली में कोरोना संक्रमण को रोकने के लिए अगले दो दिन में कोरोना की टेस्टिंग को बढ़ाकर दो गुना किया जाएगा और छह दिन बाद टेस्टिंग को बढ़ाकर तीन गुना कर दिया जाएगा। साथ ही कुछ दिन बाद कंटेनमेंट जोन में हर पोलिंग स्टेशन पर टेस्टिंग की व्यवस्था शुरू कर दी जाएगी। दिल्ली के छोटे अस्पतालों तक कोरोना के लिए सही जानकारी और दिशा निर्देश देने के लिए सरकार ने एम्स में फोन पर मार्गदर्शन प्रदान करने के लिए वरिष्ठ डॉक्टर्स की एक कमेटी बनाने का निर्णय लिया है, जिससे निचले स्तर तक कोरोना से लड़ने के लिए सर्वश्रेष्ठ प्रणालियों का संचार किया जा सके। अमित शाह ने कहा कि दिल्ली के निजी अस्पतालों में कोरोना संक्रमण के इलाज के लिए निर्धारित कोरोना बेड में से 60% बेड कम रेट में उपलब्ध कराने, कोरोना उपचार और कोरोना की टेस्टिंग के रेट तय करने के लिए नीति आयोग के सदस्य डॉक्टर वी के पॉल की अध्यक्षता में एक कमेटी बनाई गई है, जो आज अपनी रिपोर्ट देगी। गृहमंत्री ने जोर देकर कहा कि भारत पूरी मजबूती से कोरोना महामारी से लड़ रहा है। अमित शाह ने कहा कि सरकार ने अंतिम संस्कार के लिए नई गाइडलाइंस जारी करने का निर्णय लिया है, जिससे मृतक व्यक्ति का अंतिम संस्कार जल्दी किया जा सके और दिवंगत व्यक्ति के परिवार को अंतिम संस्कार के लिए कम प्रतीक्षा करनी पड़े। गृहमंत्री ने कहा कि कई स्वयंसेवी संस्थाएं बहुत ही उत्कृष्ट कार्य कर रही हैं। इस क्रम में सरकार ने scout and guide, NCC, NSS और अन्य स्वयंसेवी संस्थाओं को इस महामारी में स्वास्थ्य सेवाओं में वॉलंटियर के नाते जोड़ने का निर्णय लिया है। इसके अलावा बैठक में कई और महत्वपूर्ण निर्णय लिए गए। Bureau report, Rajya Sabha TV.
केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने कहा कि दिल्ली के तीनों नगर निगमों के उच्च अधिकारियों, उपराज्यपाल अनिल बैजल और मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के साथ बैठक कर राष्ट्रीय राजधानी में कोविड 19 के हालात का जायजा लिया गया। बैठक में केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने भी शिरकत की। दिल्ली में कोरोना वायरस के मामलों में वृद्धि के मद्देनजर दिन में ये दूसरी उच्च स्तरीय बैठक थी। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने दिल्ली के तीनों नगर निगमों के महापौर और अन्य वरिष्ठ अधिकारियों के साथ बैठक में दिल्ली में कोरोना की स्थिति पर चर्चा की। गृह मंत्री अमित शाह ने केंद्र सरकार, दिल्ली सरकार और तीनों नगर निगमों से घर घर स्वास्थ्य सर्वे, कोरोना की टेस्टिंग का बेहतर तरीके से निचले स्तर तक कार्यान्वयन सुनिश्चित करने को कहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में जल्द से जल्द कोरोना मुक्त स्वस्थ और समृद्ध देश और दिल्ली बनाने का आह्वान करते हुए उन्होंने कहा कि इसके लिए दिल्ली सरकार, तीनों मेयर और तीनों नगर निगमों के आयुक्तों को साथ मिलकर काम करना होगा। गृहमंत्री ने कहा कि इस बैठक का मुख्य उद्देश्य आपसी समन्वय से दिल्ली में कोरोना को हराना है और ये सभी के सहयोग और समन्वय से ही संभव है। केंद्रीय गृह मंत्री ने बैठक में लिए गए सभी निर्णयों को अमल में लाने के निर्देश भी दिए। साथ ही दिल्ली पुलिस आयुक्त को सभी दिशा निर्देशों का सख्ती से अनुपालन कराने के निर्देश दिए हैं। Bureau report, Rajya Sabha TV. Delhi में कोविड 19 की चिंताजनक स्थिति के प्रबंधन के लिए केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह की अध्यक्षता में दो उच्च स्तरीय बैठकों के बाद केंद्र ने कई अहम घोषणाएं की। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने कोविड 19 के संदिग्ध मामलों में जान गंवाने वाले लोगों के शवों को अंतिम संस्कार के लिए उनके परिजनों को सौंपने को लेकर तय दिशा निर्देशों में राहत दी है। ऐसे मामलों में शव लेने के लिए परिजनों को प्रयोगशाला के नतीजों की पुष्टि का इंतजार नहीं करना होगा। हालांकि ये साफ कर दिया गया है कि शव को सरकार की ओर से तय दिशा निर्देशों के तहत ही रखा जाना चाहिए। शवों के अंतिम संस्कार में एहतियात को लेकर 15 मार्च 2020 के स्वास्थ्य मंत्रालय के दिशा निर्देश लागू रहेंगे। केंद्र सरकार ने एम्स दिल्ली, डीजीएचएस, स्वास्थ्य मंत्रालय और दिल्ली सरकार के चार-चार डॉक्टरों की तीन टीमें गठित की हैं। दिल्ली नगर निगम के कर्मी उनकी सहायता करेंगे। टीमें दिल्ली में प्रस्तावित कोविड 19 समर्पित अस्पतालों का निरीक्षण करेंगी और सुधार के लिए सिफारिश करेंगी। केंद्रीय गृह मंत्रालय के निर्देशों के मुताबिक दिल्ली स्थित एम्स ने हिंदी और अंग्रेजी में 24/7 हेल्पलाइन स्थापित की है, जहां पे लोग ओपीडी के लिए समय ले सकते हैं और स्वयंसेवकों से बात कर सकते हैं। यह हेल्पलाइन नंबर है nine one one five four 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 one five five.
दिल्ली सरकार ने कहा है कि केंद्रीय गृह मंत्री के साथ बैठक सार्थक रही और कोविड 19 महामारी से लड़ाई के लिए साझा तौर पर अहम फैसले लिए गए। इस बीच दिल्ली सरकार ने रविवार को अपना वो फैसला वापस ले लिया जिसमें 10 से उनचास बिस्तरों की क्षमता वाले सभी छोटे और मध्यम मल्टी स्पेशलिटी नर्सिंग होम को कोविड 19 नर्सिंग होम घोषित किया गया था। दिल्ली सरकार ने शनिवार को यह आदेश जारी किया था। दिल्ली चिकित्सा संघ ने मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को पत्र लिखकर कहा था कि इस फैसले से गैर कोविड मरीजों के इलाज में परेशानी आएगी, जिसके बाद इस आदेश को रविवार को वापस ले लिया गया। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने कोविड 19 प्रबंधन के लिए दिल्ली सरकार की सहायता के लिए चार IAS अधिकारियों को तुरंत दिल्ली स्थानांतरित करने का आदेश दिया है। इन अधिकारियों में वर्तमान में अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में तैनात अवनीश कुमार और मोनिका प्रियदर्शनी और अरुणाचल प्रदेश में तैनात गौरव सिंह राजावत और विक्रम सिंह मलिक शामिल हैं। गृहमंत्री ने केंद्र से भी दिल्ली सरकार के लिए दो और वरिष्ठ IAS अधिकारियों एससीएल दास और एसएस यादव की तैनाती का आदेश दिया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 16 और 17 जून को राज्यों के मुख्यमंत्रियों और केंद्र शासित प्रदेशों के प्रशासकों के साथ एक अहम बैठक करेंगे। अनलॉक वन के बाद से ये पहला मौका होगा जब प्रधानमंत्री राज्यों के मुख्यमंत्रियों के साथ सीधे संवाद करेंगे। उम्मीद की जा रही है कि प्रधानमंत्री इस बैठक के दौरान राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों के साथ कोविड 19 के बढ़ते मामलों, अर्थव्यवस्था के सामने आई चुनौतियों पर चर्चा करेंगे। इसके साथ ही स्थिति से निपटने के उपायों पर विचार विमर्श किया जाएगा।
देश में कोरोना वायरस का संक्रमण नहीं थम रहा है और रोजाना मरीजों की तादाद बढ़ती जा रही है। एक तरफ महामारी के इस दौर में अर्थव्यवस्था को फिर से रफ्तार देने की चुनौती है, तो दूसरी तरफ कुछ राज्यों में कोरोना संक्रमण की गंभीर होती स्थिति ने चिंताएँ बढ़ा दी हैं। ऐसे में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी राज्यों के मुख्यमंत्रियों के साथ कोरोना की स्थिति पर एक बार फिर बातचीत करेंगे। ये बैठकें 16 और 17 जून यानी अगले हफ्ते में मंगलवार और बुधवार को होगी। शुक्रवार रात प्रधानमंत्री कार्यालय की तरफ से इस बैठक के बारे में जानकारी दी गई। माना जा रहा है कि इस बैठक के दौरान देश में कोरोना की स्थिति और आर्थिक गतिविधियों को लेकर आगे की रणनीति पर रायशुमारी की जाएगी। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए होने वाली इस बैठक को दो भागों में आयोजित किया जाएगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहले भाग में 21 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के मुख्यमंत्रियों और प्रशासकों के साथ 16 जून को दोपहर तीन बजे बैठक करेंगे। इनमें पंजाब, असम, केरल, उत्तराखंड, झारखंड, छत्तीसगढ़, त्रिपुरा, हिमाचल प्रदेश, चंडीगढ़, गोवा, मणिपुर, नागालैंड, लद्दाख, पुदुचेरी, अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, मिजोरम, अंडमान निकोबार द्वीप समूह, दादर नगर हवेली और दमन दीव, सिक्किम और लक्षद्वीप शामिल हैं।
जबकि दूसरे भाग में 17 जून को दोपहर तीन बजे 15 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के मुख्यमंत्रियों और प्रशासकों के साथ बातचीत होगी। इनमें महाराष्ट्र, तमिलनाडु, दिल्ली, गुजरात, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, पश्चिम बंगाल, कर्नाटक, बिहार, आंध्र प्रदेश, हरियाणा, जम्मू कश्मीर, तेलंगाना और ओडिशा शामिल हैं। दूसरे दौर की वार्ता को काफी अहम माना जा रहा है क्योंकि कोरोना संक्रमण के लिहाज से सबसे अधिक मामले इन्हीं में से कुछ राज्यों में हैं। इससे पहले लॉकडाउन के दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी राज्यों के मुख्यमंत्रियों के साथ पांच बार बात कर चुके हैं। ये बैठकें 20 मार्च, 2 अप्रैल, 11 अप्रैल, 27 अप्रैल और 11 मई को हुई थी। इस दौरान प्रधानमंत्री ने कोरोना संकट की चुनौती से लड़ने के लिए राज्यों का हौसला बढ़ाया और केंद्र की ओर से हर संभव मदद पहुंचाने की बात कही। Bureau report, Rajya Sabha TV.
इस महीने 28 जून को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मन की बात करेंगे। प्रधानमंत्री ने लोगों से फोन और मैसेज के जरिए सुझाव साझा करने का आग्रह किया है। इसके लिए एक टोल फ्री नंबर एक आठ शून्य शून्य एक एक सात आठ शून्य शून्य भी दिया है। आम लोगों के द्वारा भेजे गए सुझाव और विचार में से चुनिंदा सुझावों और विचारों को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के मन की बात कार्यक्रम में शामिल किया जाएगा। प्रधानमंत्री ने ट्वीट करते हुए लिखा है कि आपके विचार हमेशा मन की बात की ताकत रहे हैं और इसे 130 करोड़ भारतीयों की ताकत दिखाने वाला एक जीवंत मंच बनाया है। और इसी के साथ यहाँ पर रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए। आप देखते रहिए Rajya Sabha TV. ब्रेक के बाद स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं Rajya Sabha TV और खबरों में बढ़ेंगे आगे।
कोविड 19 जैसे रोगों से लड़ने के लिए भारत की पहली संक्रामक रोग निदान प्रयोगशाला तैयार हो चुकी है। तेजी से अपना प्रभाव देने वाले ये मोबाइल प्रयोगशाला आत्मनिर्भर भारत योजना का हिस्सा है। इस प्रयोगशाला को भारत बेंच से ऑटोमोटिव चेसिस की मिलने के बाद महज आठ दिनों के रिकॉर्ड समय में बनाया गया। जैव प्रौद्योगिकी विभाग के सहयोग से बनाई गई इस प्रयोगशाला में site ELISA, real time reverse किण्वन पॉलीमरेज चेन रिएक्शन टेस्ट और बायोकेमिस्ट्री एनालाइजर हैं, जो कि एक दिन में ज्यादा से ज्यादा परीक्षण करने में सक्षम है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा है कि कोविड 19 की चिकित्सा प्रणाली और रेमडेसिविर दवा को केवल आपात स्थिति में इस्तेमाल के लिए शामिल किया गया है। स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा कि जारी जो दिशा निर्देश हैं उसमें यह स्पष्ट रूप से कहा गया है कि फिलहाल इसके इस्तेमाल के लिए ज़्यादा परिणाम उपलब्ध नहीं हैं और इन पद्धतियों का इस्तेमाल वर्तमान में उपलब्ध सीमित साक्ष्यों पर आधारित है। मंत्रालय ने यह स्पष्टीकरण मीडिया में आई उन खबरों के बाद दिया है कि रेमडेसिविर का इस्तेमाल कोविड 19 के चिकित्सा के लिए किया जा सकता है और ये देश में उपलब्ध है। मंत्रालय ने कहा कि ये दवा अमेरिका खाद्य और दवा प्रशासन से अनुमोदित नहीं है और वहां भी इसका इस्तेमाल आपात स्थिति में ही किया जाता है। आईसीएमआर ने कोविड परीक्षण पर कहा है कि कोविड के परीक्षण के दौरान रैपिड एंटीजन टेस्ट से जिन लोगों का कोविड परीक्षण नकारात्मक आता है उन्हें संक्रमण को नियंत्रित करने के लिए निश्चित तौर पर आरटीपीसीआर से क्रमिक रूप से परीक्षण किया जाना चाहिए, जबकि एक सकारात्मक परीक्षण को वास्तविक सकारात्मक माना जाना चाहिए। इसके साथ ही आरटीपीसीआर परीक्षण से दोबारा पुष्टि की जरूरत नहीं है। कोरोना के खिलाफ लड़ाई में रेलवे भी एक अहम भूमिका निभा रहा है। रेलवे ने चार राज्यों में 204 आइसोलेशन कोच बनाए हैं, जिनमें से चौवन दिल्ली के शकूर बस्ती रेलवे मेंटेनेंस डिपो में बनाए गए हैं। रेलवे अधिकारियों के मुताबिक आने वाले दिनों में दिल्ली में 500 आइसोलेशन कोच बनाए जाएंगे। इस बीच आनंद विहार रेलवे स्टेशन पर आज से सभी ट्रेन सेवाओं को निलंबित कर दिया गया है। पीटीआई के मुताबिक स्टेशन के सभी प्लेटफॉर्मों का इस्तेमाल कोरोना वायरस के रोगियों के लिए आइसोलेशन कोचों को तैनात करने के लिए किया जाएगा और यहां से चलने वाली पांच ट्रेनें अब पुरानी दिल्ली रेलवे स्टेशन से संचालित होंगी। उत्तर रेलवे के केंद्रीय अस्पताल में भी अब कोरोना की जांच होगी। देश का ये पहला रेलवे अस्पताल है जिसमें ये सुविधा शुरू की गई। अस्पताल में हाल ही में मॉलिकुलर माइक्रोबायोलॉजी लैब बनाया गया है। आईसीएमआर और दिल्ली सरकार की अनुमति के बाद 13 जून से अस्पताल में ये सुविधा शुरू की गई है। एक दिन में इस अस्पताल में 300 सैंपल की जांच हो सकेगी। इससे कोरोना के खिलाफ लड़ाई में काफी मदद मिलेगी।
रेलवे ने कुछ आवश्यक सेवाओं के लिए आज से मुंबई लोकल ट्रेनों के संचालन की अनुमति दी है। इसके तहत डब्ल्यू आर विरार और दहानू रोड के बीच आठ जोड़ी सहित उपनगरीय सेवाओं के लिए तिहत्तर जोड़ी ट्रेनें चलाई जाएँगी। आवश्यक सेवा कर्मियों और कर्मचारियों के लिए ये सेवा शुरू की जा रही है। ये ट्रेनें लगभग 15 मिनट के अंतराल के बाद सुबह पाँच बज के तीस मिनट से रात ग्यारह बज के तीस मिनट तक चलाई जाएँगी। सरकार ने कहा है कि सोशल मीडिया पर चल रहा सख्त लॉकडाउन लगाने का दावा करने वाला संदेश सही नहीं है। एक ऐसा ही संदेश फेसबुक पर चल रहा है जिसमें यह दावा किया गया है कि 18 जून से सख्त लॉकडाउन लागू होगा। पीआईबी ने ट्वीट किया है कि ऐसी किसी योजना पर विचार नहीं चल रहा है। साथ ही लोगों से अफवाहों से बचने की अपील की है। नए भारत के निर्माण की मूलभूत आवश्यकताओं में महिला सशक्तिकरण और बालिकाओं का संरक्षण और उनकी शिक्षा को प्रोत्साहन भी शामिल किया गया है। महिलाओं और बालिकाओं की स्वास्थ्य, निजी स्वच्छता, शिक्षा, पोषण के सामूहिक प्रयासों को गति देने की आवश्यकता है, तभी वे समाज की प्रगति में अपनी सहभागिता निभा सकती हैं। ये बात लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने कल Indian radiological and imaging association के रक्षा कार्यक्रम का शुभारंभ करते हुए कही। डिजिटल मंच पर आयोजित कार्यक्रम में देश भर से जुड़े आईएमआरआई के सदस्य चिकित्सकों को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि कोरोना काल में चिकित्सकों ने अपनी जान खतरे में डालकर निस्वार्थ सेवा की जो मिसाल गढ़ी है, उसका कोई दूसरा उदाहरण देखने को नहीं मिलता। उन्होंने रक्षा कार्यक्रम के माध्यम से महिला एवं बालिका सशक्तिकरण की दिशा में अनुकरणीय पहल करने पर आईएमआरआई की सराहना की। दुनिया भर में कोरोना वायरस के मामलों की तादाद हालाँकि 78 लाख से ज़्यादा पहुँच गई है। वहीं इस वायरस की वजह से चार लाख इकतीस हजार से ज़्यादा मौत अब तक हो चुकी है। लेकिन कुछ देशों में कोरोना के मामलों में कमी भी आई है। इसको देखते हुए फ्रांस सरकार ने आज से आंतरिक यूरोपीय सीमाओं पर यात्रा प्रतिबंधों को हटाने का फैसला किया है। वहीं ग्रीस ने भी 29 देशों के पर्यटकों के लिए अपने दरवाजे खोल दिए हैं। जर्मनी ने भी आज से यात्रा प्रतिबंधों को हटाने की घोषणा की है। केंद्रीय पेट्रोलियम मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने असम के मुख्यमंत्री सर्बानंद सोनोवाल के साथ ऑयल इंडिया लिमिटेड के बागजान स्थल का दौरा किया और वहां के तेल कुएँ में हुए नुकसान का आकलन किया। इसके बाद उन्होंने क्षेत्र के प्रभावित लोगों के लिए बनाए गए राहत शिविरों का भी दौरा किया। केंद्रीय मंत्री ने कहा कि अभी पहला काम कुएँ को सील करना है, जिसके बाद और इसके लिए विदेशी विशेषज्ञों को भी बुलाया गया है। उन्होंने कहा कि घटना के कारणों की जांच के आदेश पहले ही दिए जा चुके हैं। उन्होंने आश्वासन दिया है कि लोगों को उनके नुकसान की पूर्ति के लिए अधिकतम मुआवजा दिया जाएगा। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने राज्य के सभी सरकारी स्कूलों में नियुक्त शिक्षकों के सत्यापन के आदेश दिए हैं।
साथ ही उन्होंने सभी बेसिक, माध्यमिक और उच्च शिक्षण संस्थानों, समाज कल्याण विभाग के विद्यालयों और कस्तूरबा गांधी आवासीय बालिका विद्यालयों के शिक्षकों के शैक्षणिक दस्तावेजों की जांच के लिए एक डेडिकेटेड टीम बनाने का निर्देश दिया है। गृह विभाग के अपर मुख्य सचिव अवनीश कुमार अवस्थी ने बताया कि मुख्यमंत्री ने ये भी कहा है कि अगर कहीं पर कोई व्यक्ति फर्जी दस्तावेजों पर नौकरी करता है पाया गया तो उसके खिलाफ तत्काल कार्रवाई की जाए। लद्दाख सीमा पर चीन के साथ गतिरोध के बीच रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने रविवार को कहा कि भारत अपने राष्ट्रीय गौरव के साथ कभी समझौता नहीं करेगा। साथ ही उन्होंने कहा कि देश की सुरक्षा क्षमता बढ़ी है और अब ये एक मजबूत देश है। डिजिटल तरीके से जम्मू कश्मीर में जनसंवाद रैली को संबोधित करते हुए उन्होंने आश्वस्त किया कि केंद्र सरकार सीमा पर किसी भी घटनाक्रम के बारे में संसद या किसी को भी अंधेरे में नहीं रखेगी और उचित समय पर जानकारियां साझा करेगी।
लोकतांत्रिक व्यवस्था में विरोध पक्ष की अहमियत को भी हम समझते हैं, हम उनका सम्मान करते हैं। जो विवाद भारत और चीन के बीच पैदा हुआ है, इस समय मिलिट्री लेवल पर बातचीत चल रही है। चाइना ने भी यह इच्छा व्यक्त की है कि बातचीत के द्वारा इसका समाधान निकाला जाना चाहिए। हम लोगों की भी यह कोशिश है कि मिलिट्री लेवल पर और डिप्लोमेटिक लेवल पर बातचीत के द्वारा इंडो चाइना के बीच जो इस समय टसल है, इसका समाधान निकाला जाए।
जम्मू कश्मीर में इस साल 10 जून तक नियंत्रण रेखा पर पाकिस्तान की ओर से कम से कम 2027 बार संघर्ष विराम का उल्लंघन हुआ है। मार्च में सर्वाधिक 411 बार संघर्ष विराम का उल्लंघन हुआ। पिछले साल इस माह की तुलना में इनमें लगभग उनहत्तर प्रतिशत की वृद्धि हुई है। इस साल जम्मू कश्मीर में सुरक्षा बलों के साथ मुठभेड़ में लगभग 100 आतंकवादी मारे गए। सेना ने पिछले सप्ताह ये कहा था कि वो सीमा पार से घुसपैठ के किसी भी प्रयास को विफल करने के लिए पूरी तरह से तैयार है। सेना ने दोहराया कि घुसपैठ के अधिकतम प्रयास विफल कर दिए गए हैं। कोविड 19 के प्रकोप के चलते शुरू हुए लॉकडाउन के बीच भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी कि इसरो द्वारा शुरू की जा रही ऑनलाइन प्रतियोगिताएं स्कूली छात्रों के लिए एक अवसर लेकर आई हैं। इसरो साइबर स्पेस प्रतियोगिता आईसीसी 2020 नामक इस पहल के तहत स्कूली छात्रों के लिए चार वर्गों में अंतरिक्ष विज्ञान और प्रौद्योगिकी पर केंद्रित प्रतियोगिताओं का आयोजन किया जा रहा है। इन प्रतियोगिताओं में शामिल होने के लिए 24 जून 2020 से पहले इसरो की वेबसाइट इसरो dot G O V dot in slash I C C two thousand twenty पर जाकर लॉगिन करना होगा। फिल्म अभिनेता सुशांत सिंह राजपूत का निधन हो गया। पुलिस के मुताबिक अभिनेता ने मुंबई के बांद्रा स्थित अपने निवास पर फांसी लगा ली। वो 34 साल के थे। सुशांत बिहार के मूल निवासी थे। पिछले सोमवार को सुशांत सिंह की पूर्व प्रबंधक दिशा सालियान ने भी मुंबई में अपने अपार्टमेंट की 14वीं मंजिल से छलांग लगाकर आत्महत्या की थी। उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने अभिनेता सुशांत सिंह राजपूत के निधन पर दुख जताते हुए कहा कि युवा और प्रतिभावान अभिनेता सुशांत सिंह ने सिल्वर स्क्रीन पर कई यादगार चरित्रों का जीवंत अभिनय किया। उन्होंने छोटी सी अवधि में ही कुछ अविस्मरणीय भूमिकाएं निभाई। ऐसी प्रतिभा का इतनी जल्दी चला जाना अपूर्णीय क्षति है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उनके निधन पर गहरा शोक जताया। प्रधानमंत्री ने कहा कि एक उभरता युवा अभिनेता बहुत जल्दी चला गया। उन्होंने कहा कि उनकी संवेदनाएं अभिनेता के परिजनों और प्रशंसकों के साथ हैं। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने कहा कि अभिनेता को भारतीय सिनेमा में योगदान के लिए याद रखा जाएगा। गुजरात और जम्मू कश्मीर में रविवार रात भूकंप के झटके महसूस किए गए। गुजरात के राजकोट से 122 किलोमीटर उत्तर उत्तर पश्चिमी जोरदार भूकंप का झटका महसूस किया गया। रिक्टर स्केल पर भूकंप की तीव्रता 5.8 मापी गई। गुजरात में भूकंप का यह झटका रविवार रात करीब आठ बजकर तेरह मिनट पर आया। इसके अलावा रात आठ बजकर पैंतीस मिनट पर जम्मू कश्मीर के कटरा में भी कम तीव्रता का भूकंप का झटका महसूस किया गया। रिक्टर स्केल पर इसकी जो तीव्रता थी वो तीन रही। हालांकि दोनों ही जगह किसी भी नुकसान की कोई खबर नहीं है। और अब बात मानसून की। मानसून पश्चिमी और मध्य भारत के अधिकतर हिस्सों में दस्तक दे चुका है, लेकिन इस हफ्ते इसकी प्रगति कुछ धीमी रहने की संभावना है। पूरे भारत में बीते 14 दिनों के दौरान 75.8 मिलीमीटर बारिश हुई, जबकि इस दौरान औसतन सत्तावन दशमलव आठ मिलीमीटर बारिश होती है। इस प्रकार मानसून के आगमन के दो सप्ताह के भीतर देश भर में बारिश सामान्य से इकतीस फीसदी अधिक दर्ज हुई। विभाग ने एक बयान में ये कहा है कि उत्तरी अरब सागर, गुजरात और मध्य प्रदेश के अलावा छत्तीसगढ़ के बाकी भागों, झारखंड, बिहार और उत-, पूर्वी उत्तर प्रदेश के कुछ हिस्सों में अगले 48 घंटे के दौरान दक्षिण पश्चिम मानसून के विस्तार के लिए परिस्थितियां अनुकूल हो रही हैं, लेकिन इसके बाद एक सप्ताह के लिए मानसून की प्रगति धीमी रहेगी। और इसी के साथ इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। आप दीजिए इजाजत, नमस्कार।